जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, शनिदेव, जिसके नाम से ही लोग डरते हैं, ये अभी अपनी राशि मकर राशि में विराजमान है, लेकिन अभी शनि वक्री स्थिति में बैठे हैं और इस महीने में बहुत ही जल्द शनि मार्गी भी होने वाले हैं। मार्गी होते ही शनि एक ऐसे योग का निर्माण करेंगे जो सबसे एक अनोखा योग होता है, अखंड साम्राज्य योग। और ये योग बहुत पावरफुल रहेगा 12 में से तीन राशि वाले जातकों के लिए। तो इस वीडियो में मैं उन तीन राशि वाले जातकों के बारे में बात करने वाली हूँ जिनके लिए ये योग सर्वश्रेष्ठ साबित होगा। बाकी की जो राशियाँ हैं उनके बारे में मैं बाद में दूसरी वीडियो में डिस्कस करूँगी। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। साथ में छोटा सा रिक्वेस्ट और है कि हमारे दूसरे चैनल आपकी एस्ट्रोलॉजर को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। तो देखिए, अक्टूबर का महीना चल रहा है और इस महीने में जो शनि, जो कि सबसे धीमी गति से चलने वाले ग्रह हैं, वो इस महीने में तेईस अक्टूबर को वक्री से मार्गी होने वाले हैं। ये इनका वक्री होना, मार्गी होना, राशि बदलना, नक्षत्र बदलना हर तरह से बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि शनि कर्म फलदाता है। शनि हमारे कर्म के अनुसार हमें फल देते हैं, इसलिए उनकी चाल बदलना बहुत महत्वपूर्ण होती है। अब ऐसे में शनि मार्गी होने पर अखंड साम्राज्य योग का निर्माण कर रहे हैं, जिसका प्रभाव सभी बारह राशियों पर होगा, लेकिन तीन राशियों पर बहुत अधिक शुभ रहने वाला है, बहुत ही ज्यादा शुभ रहेगा। तेईस अक्टूबर को ये साम्राज्य, जो अखंड साम्राज्य योग है, ये शुरू होगा और और भी कई तरह के योग बनेंगे, जैसे इंद्र योग भी बनेगा और इनकी योग, ये योग जो है ये शुभ योगों में इसकी गिनती होती है, ये बड़ा ही सकारात्मक परिणाम देने वाला होता है। और ये जो अखंड साम्राज्य योग बनेगा ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये योग व्यक्ति को राजयोग जैसा जीवन देता है, धन, समृद्धि, ऐश्वर्य सब कुछ प्रदान कराता है, इसलिए इसको अखंड साम्राज्य योग कहा जाता है। यानी ऐसे लोगों पर मां लक्ष्मी की कृपा विशेष रूप से बनी रहती है, ऐसी कृपा के जो आपने कभी सोची भी ना हो। तो चलिए अब जानते हैं तो इन राशि वाले जातकों के बारे में जिनके लिए ये योग सर्वश्रेष्ठ और सबसे पावरफुल होने वाला है। उनमें जो सबसे पहली राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि मंगल की राशि है और ये जो योग बनेगा अखंड साम्राज्य योग, ये मेष राशि के लोगों के लिए अनेक प्रकार के लाभ लेकर आएगा। शनि आपकी राशि से दसवें भाव में मार्गी हो रहे हैं, दसवें भाव में बैठे हुए थे वक्र स्थिति में, अब वह मार्गी हो जाएँगे। तो अब दसवां भाव तो आपके कर्म से जुड़ा है और कर्म से जुड़ा है तो आपके लिए तो बहुत ही शुभ होगा, क्योंकि इस भाव का संबंध सीधे नौकरी, व्यापार, दुकान, जिस तरह से भी आप अपने कार्य क्षेत्र से जुड़े हैं, जो भी आप कामकाज करते हैं, उससे सीधा प्रभाव आपके ऊपर पड़ेगा।
शनि का मार्गी होना उन लोगों के लिए विशेष रूप से फलदायी साबित होगा जो स्टॉक मार्केट से जुड़े हैं, शेयर मार्केट से जुड़े हैं, म्यूचुअल फंड से जुड़े हैं। तो ऐसे लोगों के लिए बहुत प्रबल संभावनाएँ होंगी कि उनको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इस दौरान आपको किसी प्रतिष्ठित कंपनी से नौकरी के अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं, तो उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। साथ ही आपके प्रमोशन के योग बनेंगे, वेतन वृद्धि के योग बनेंगे। इस दौरान जिन लोगों का अपना खुद का व्यापार है उन्हें भी इस समय अच्छा मुनाफा होने की संभावना बनी हुई है। आप इस समय हर काम को बहुत अच्छे से करेंगे, जिसका परिणाम ये होगा कि आपको हर एक का अपने जो आपके बॉस हैं, जो आपके वरिष्ठ हैं, आपके अधिकारी हैं, उनकी सराहना मिलेगी। और जो राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं उनको तो शानदार प्रदर्शन देखने को मिलेगा, यानी उनका बहुत अच्छा प्रदर्शन होगा। बहुत उत्तम सकारात्मक परिणाम ये आपको देने वाला है। जैसा कि नाम है वैसा ही रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। अब दूसरी राशि की बात करते हैं। दूसरी राशि है मीन राशि। मीन राशि के लोगों के लिए देखिए, मीन राशि के स्वामी क्या हैं? गुरु बृहस्पति हैं और शनि के साथ उनकी बहुत अच्छी मित्रता है। और मीन राशि के लोगों के लिए ये समय बहुत उत्तम रहने वाला है, बहुत ही ज्यादा शुभ ये समय आपके लिए रहेगा। शनि आपके ग्यारहवें भाव में मार्गी होंगे, जो कि लाभ और आय का भाव है, यानी धन से जुड़ा हुआ है। तो ये समय कैसा होगा? इस दौरान आप कई जगह से, विभिन्न स्रोतों से पैसा कमाने के लिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ तक कि आप धन को संचित करने में भी सफलता हासिल करेंगे, धन भी आप संचित कर पाएंगे। साथ ही आप अपने व्यवसाय के संबंध में कई लोगों से मिलना जुलना होगा, उनसे नए संपर्क भी स्थापित कर पाएंगे। और ये जो संपर्क है ना, जो आपके बनने वाले हैं, ये आपको अपने व्यापार को आप ऊंचाइयों पर ले जाने के लिए आपके लिए बहुत लाभदायक होंगे। आपको लाभ कमाने में ये सहायता करने वाले हैं। इस दौरान आप कोई नया वाहन या संपत्ति खरीदने की भी योजना बना सकते हैं। अगर आपके पास पहले से कोई वाहन है तो हो सकता है आप उसकी बिक्री के लिए काफ़ी परेशान हो रहे हों, तो उसकी बिक्री भी आपको अच्छे दामों में हो सकती है और आप नई गाड़ी खरीदारी करने के योग आपके लिए बनने शुरू हो जाएंगे। आपके लिए विशेष रूप से ये फलदायी है और आगे आने वाले समय से और ज़्यादा उत्तम हो जाएगा, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी भी मार्गी हो जाएंगे। तो बहुत ही उत्तम है। इस राशि के जो जातक राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए ये समय बेहद अच्छा रहेगा। और शानदार प्रदर्शन तो करेंगे ही करेंगे आप, बाकी किसी तरह की पदवी भी आपको प्राप्त हो सकती है। अब हम बात करेंगे तीसरी राशि की। तीसरी राशि है धनु राशि। धनु राशि के लोगों के लिए शनि का मार्गी होना बहुत अच्छा समय लेकर आया है। बहुत ही शुभ समय आपके लिए कहा जा सकता है, क्योंकि शनि आपकी गोचर राशि के दूसरे भाव में मार्गी होंगे। दूसरे भाव में जो कि धन का भाव होता है, जो संचार का भाव होता है, जो वाणी का भाव होता है और धर्म का भी होता है। तो ये समय आपके लिए बहुत अधिक भाग्यशाली रहेगा। इस दौरान आप बहुत अच्छा मुनाफा कमाएँगे। धन के मामले में शनि के मार्गी होते ही ये अखंड साम्राज्य योग आपके लिए धन की अंबार लगा देगा। आपको अपना उधार दिया गया पैसा वापस मिल सकता है। कहीं पैसा फंसा हुआ था वो भी वापस मिल सकता है। धनु राशि के व्यापारी हैं जो, ऐसे लोगों को पर्याप्त धन लाभ की प्राप्ति हो सकती है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होने का योग बनेगा। जो लोग कम्युनिकेशन और मार्केटिंग के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, उनके लिए भी ये समय बहुत अनुकूल होने वाला है। उनका कम्युनिकेशन स्किल डेवलप होगा, मार्केटिंग के क्षेत्र से जुड़े हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। दूसरों के अनुभव से आप बहुत अच्छा सीख भी पाएँगे और उसे इम्प्लीमेंट भी कर पाएँगे। आपके लिए ये समय बहुत उत्तम रहने वाला है। आपकी वाणी तो मधुर रहेगी ही रहेगी, साथ में जो धन संबंधी जो भी अगर कुछ परेशानियाँ चल रही थी किसी भी तरह की, तो वो परेशानियाँ आपकी दूर हो जाएँगी। ये समय धनु राशि के लोगों के लिए विशेष रूप से बहुत ही उत्तम रहेगा। तो ये वो तीन राशियाँ हैं जिनके लिए शनि बहुत ही उत्तम रिजल्ट देंगे। बाकी आप उपाय कर सकते हैं शनि से जुड़े, जो शनि के उपाय करने पर आपके लिए अच्छा रहेगा। शनि के उपाय के लिए शनिवार के दिन आप जो कड़वा तेल होता है, शनि का तेल होता है, उसका आप छायादान कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।